IPL 2022 में आज का मैच RCB और गुजरात टाइटन्स के बीच खेला गया था और इस मैच में RCB की टीम ने गुजरात टाइटन्स को आठ विक्टों से हरा दिया और इस जीत में विराट कुहली ने काफी महत पुर्न योगदान दिया जहां पर विराट कुहली इस IPL में पहली बार काफी बहतरीन फॉर्म में नजर आ रहे है और विराट कुहली ने सिर्फ 54 गेंदो पर 73 रनों की 38 पारी खेली और इस दोरान विराट कुहली ने 8 चोके और 2 लंबे लंबे छक्के भी लगाए तो इस वज़े से विराट कुहली 54 गेंदो में 73 बनाने में सफल रहे हलांकी मैच को फिनिस करने से ठीक पहले किंग कुहली आउट हो गए लेकिन IPL 2022 में वाइनली विराट कुहली ने वापसी कर ली है और सभी टीमों को अल्टीमेटम दे दिया है कि IPL के आने वाले मैच में अगर RCB की टीम प्ले आफ में जा आते हैं तो टेली ग्राम पर फॉलो करें लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा